नमस्ते, स्वागत है आप प्रियजनों का। आपने 16 दिनों का अभ्यास पूर्ण किया है। इन 16 दिनों में अगर आपको अपने अंदर कुछ सकारात्मक परिवर्तन दिखाई दे रहा हो तो मुझे अभी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और फिर हम आगे बढ़ते हैं आज के अत्यंत महत्वपूर्ण अभ्यास की ओर, Day 17 में। आज है सत्रहवा दिन, तनाव मुक्त रहना। तनाव जीवन और उसके निरंतर परिवर्तन के प्रति डर रूपी प्रतिक्रिया है। आज आप तनाव मुक्त होकर जीना सीखेंगे। लेखिका कहती है, मेरे फेसबुक पेज पर आपके पत्रों और टिप्पणियों से मुझे लगा कि आप में से कई लोग अपने जीवन में काफ़ी तनावों से जूझ रहे हैं। मेरे पास, उत्पल के पास भी कई सारे लोगों के फ़ोन व मैसेजेस आते हैं और अपने स्ट्रेस और Depression का उपाय पूछते हैं। क्या आप जानते हैं कि आप इतना तनाव क्यों महसूस करते हैं? तनाव जीवन और उसके अपरिहार्य निरंतर परिवर्तन के प्रति डर रूपी प्रतिक्रिया है। हम परिवर्तन को स्वीकार नहीं करते, हम परिवर्तन से डरते हैं। तनाव एक सामान्य शब्द बन गया है। हम इसका उपयोग अपनी भावनाओं की जिम्मेदारी लेने से बचने के लिए करते हैं, विशेष रूप से अपने डर की। लेकिन अगर आप तनाव की डर के साथ तुलना कर सकें और समझ सकें कि तनाव महसूस करना वास्तव में एक भययुक्त प्रतिक्रिया है, तो आप अपने जीवन में तनाव की आवश्यकता को समाप्त कर सकते हैं। एक शांत, निश्चित व्यक्ति न डरा हुआ होता है न तनावपूर्ण। इसलिए अगर आप तनाव महसूस कर रहे हैं तो स्वयं से पूछें कि आपको किस बात का डर सता रहा है। कई लोगों के पास चिंताओं की लंबी सूची होती है जिनमें काम, पैसा, परिवार और स्वास्थ्य सबसे ऊपर होते हैं। तब आपको शांत रह के सोचना है कि कैसे डर को दूर करके सुरक्षित महसूस करते हुए जीवन में आगे बढ़ा जाए। जब आप ऐसा करेंगे तो आप अपने नकारात्मक बाधा उत्पन्न करने वाले विचारों को सकारात्मक विचारों में बदल पाएंगे, जो शांति, खुशी, सामंजस्य और एक तनाव मुक्त जीवन का निर्माण करते हैं। लेखिका कहती है, एक बच्ची के रूप में मैं समझ नहीं पाई थी कि मेरे बड़ों ने मुझे मुझ पर आलोचना, निंदा का जितना भार डाला था, उसमें से वास्तव में मुझे कितना मिलना चाहिए था और कितना नहीं। वह एक तनावपूर्ण या निराशाजनक दिन की उनकी प्रतिक्रिया होती थी, लेकिन मैं उस उनकी आलोचना को सच मान लेती थी और अपने बारे में जो नकारात्मक विचार और धारणाएं मैंने अपने अंदर समाहित कर ली थी, वे ऐसी सीमाएं थीं जिन्होंने मेरे जीवन को कई वर्षों तक प्रभावित किया। मैं बेवकूफ़ या अजीब या मूर्ख दिखती नहीं थी, लेकिन निश्चित रूप से महसूस वैसा ही करती थी।
स्वयं के बारे में और जीवन के बारे में हमारी अधिकांश मान्यताओं का निर्माण हमारे पहले पाँच वर्ष में हो जाता है। बचपन में ही पहले पाँच वर्ष में हम किशोरावस्था में आने तक उन्हें और थोड़ा बढ़ा सकते हैं और शायद थोड़ा बहुत वयस्क होने तक भी, लेकिन कुल मिलाकर बदलाव बहुत कम होता है। यदि मैं आपसे पूछूं कि आप कोई विशेष धारणा क्यों बनाकर बैठे हैं, तो काफ़ी संभावना है कि आपका जवाब आपके बचपन की किसी घटना से जुड़ा होगा। हम अपनी पंचवर्षीय चेतना जीवन के पहले पाँच साल की सीमाओं में रहते हैं। ये सीमाएँ अक्सर हमें संभावनाओं की समग्रता को अनुभव और अभिव्यक्त करने से रोक देती है। हम ऐसी बातें सोचने लगते हैं जैसे, मैं उतना होशियार नहीं हूँ, मैं व्यवस्थित नहीं हूँ, मेरे पास आवश्यकता से अधिक काम है, मेरे पास समय ही नहीं है, इत्यादि। आप में से कितने लोग मान्यताओं की सीमाओं को अपने को रोकने दे रहे हैं? आपके पास विकल्प है, या तो इन सीमाओं को स्वीकार करें या इनके परे चले जाएँ। याद रखें, जिन सीमाओं को आप महसूस करते हैं वे आपके मन में होती है और उसका वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं होता। जब आप अपनी सीमित मान्यताओं को छोड़ना सीख लेंगे और स्वयं को संभावनाओं की समग्रता की ओर बढ़ने की अनुभूति अनुमति देंगे तो आपको पता चलेगा कि आप वास्तव में बहुत अच्छे हैं। आपके पास पूरी योग्यता है, आपके पास जितना काम है वह आप पूरा कर सकते हैं और आपके पास पर्याप्त समय है। आप हर प्रकार की संभावनाओं को देख सकते हैं और आप असाधारण काम करने में सक्षम है। लेखिका कहती है, एक अभिव्यक्ति है जिसका मैं अक्सर उपयोग करती हूँ, संभावनाओं की समग्रता। मैंने इसे न्यूयॉर्क में अपने एक आरंभिक शिक्षक से सीखा। इस अभिव्यक्ति ने हमेशा मेरे मन को मेरी सोची हुई संभावनाओं से परे ले जाने के लिए मुझे जगह दी, उन सीमित मान्यताओं से बहुत आगे जिनके साथ मैं बड़ी हुई थी। आपका सत्रहवें दिन का Mirror work अभ्यास। इस अभ्यास के लिए मैं चाहूँगा कि आप एक आरामदेह कुर्सी पर बैठ जाएँ। आपके दोनों हाथ अपनी गोद में हो, दोनों पैर जमीन पे सीधे टिके हो। अब अपनी आँखें बंद करके तीन बार लंबी गहरी साँसें ले, धीरे धीरे बाहर छोड़ें। कल्पना करें कि आपने अपना तनाव और डर एक ओवरकोट की तरह पहना हुआ है। कल्पना करें कि आप कोट के बटन खोलकर उसे अपने कंधों से नीचे उतार रहे हैं, फिर अपनी बाहों से सरकाते हुए उसे जमीन पर गिरा रहे हैं। अपने डर और तनाव को शरीर से बाहर निकलता महसूस करें। अपनी मांसपेशियों को शिथिल होने दें।
शांत होने दें। अपने पूरे शरीर को शिथिल हो जाने दें। अपना जेबी आईना निकालें और गहराई से अपनी आँखों में देखें। अब कहें, मैं अपने सब डरों को मुक्त कर रहा हूँ। मैं अपने सारे तनावों को जाने दे रहा हूँ। मैं शांति महसूस कर रहा हूँ। तनाव से मुक्ति मेरा दैवी अधिकार है। यह अफर्मेशंस बार बार दोहराते रहें। अपनी आँखें बंद कर लें और कुछ पल गहरी साँसें लेते रहें। गहरी लंबी धीमी साँसें। इन अफर्मेशंस को दोहराएँ। मैं स्वयं पर विश्वास करता हूँ। मैं एक सक्षम व्यक्ति हूँ। मैं ये कर सकता हूँ। मैं वे सब काम कर सकता हूँ जो मुझे दिए जाते हैं। मैं संभावनाओं में विश्वास रखता हूँ। आज आप जितनी बार भी अपना प्रतिबिंब देखें, ये अफर्मेशंस दोहराएँ। मैं शांति महसूस कर रहा हूँ। मेरे पास पर्याप्त समय है। मैं जीवन के प्रवाह के साथ आसानी और सहजता से चलता हूँ। शक्ति आपके अंदर है। आपका सत्रहवें दिन का दैनिकी अभ्यास। अपनी आँखें बंद कर लें और अतीत में वापस चले जाएँ, भूतकाल में। स्वयं को पाँच वर्ष की अवस्था में देखें। कहाँ है आप? स्कूल में? घर में? आपको क्या करना अच्छा लगता है? आप दुनिया को किस रूप में देखते हैं? अब आँखें खोलें और जो भी आपके मन में आता है लिख ले, लिख ले। क्या आपको उस समय की अपनी कोई भी चिंता या नकारात्मक मान्यताएँ याद हैं जब आप पाँच वर्ष के थे? क्या आपको कोई चोट की भावना याद है? उन सबको लिख ले। आज एक अलग कागज पे लिखें। दूसरे कदम में लिखी सभी मान्यताओं के आगे उनके पीछे के वास्तविक कारण लिखें। शायद आपके माता-पिता ने अपने ऑफिस में एक बुरा दिन बिताया हो और आपसे ऐसा कुछ कहा हो जो सच नहीं था। शायद आपके बचपन के किसी दोस्त ने जिसे प्रेम न मिलता हो, अपनी नाराजगी आप पर निकालने का निर्णय किया हो। अपनी दैनिकी में अपने सारे विचार लिखें। कुछ ऐसी चीज़ों की एक सूची बनाएँ, लिस्ट बनाएँ जो इस सप्ताह आपको तनाव दे रही हो। क्या उनमें से किसी का आपकी पंचवर्षीय चेतना से कोई संबंध है? अपने सम, सबसे अंदरूनी विचार और अनुभूतियाँ लिखने से लिखने के लिए समय निकालें। सभी नेगेटिव बातें लिख लें। सब नकारात्मक विचारों को लिखकर उस कागज़ को आप जला दें या पानी में बहा दें, उसे मिटते हुए देखें। आपकी सभी नकारात्मकता हमेशा के लिए मिट रही है। देखें।
सत्रहवें दिन के लिए आपका हार्ट थॉट, मैं अपने अंदर संभावनाओं की समग्रता अनुभव करता हूँ। आपके लिए संभावनाओं की समग्रता का क्या अर्थ है? उसे सभी सीमाओं के परे जाता सोचे। अपने मन को यह काम नहीं हो सकता, इससे कुछ नहीं होगा, मेरे पास पर्याप्त समय नहीं है, जैसे विचारों के परे विपरीत जाने दें। आप सीमाओं को पाल कर इसलिए बैठे रहते हैं क्योंकि वे आपके लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन सीमाएं आपको संभावनाओं की समग्रता के को अभिव्यक्त और अनुभव करने से रोकती हैं। हर बार आप जब आप मुझसे नहीं होगा सोचते हैं तो स्वयं को सीमाओं में बांध लेते हैं। क्या आप अपनी आज की सोच के परे जाने के लिए तैयार हैं? आइए अब ध्यान करें। आपका सत्रहवें दिन का मेडिटेशन, एक तनाव मुक्त जीवन।